आज हम बना रहे हैं Neckdesign. इसको बनाना बहुत ही आसान है। इस तरह की जो लॉन की शर्टें होती हैं उन पे बना के ये पहनते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। चलें इसको फिर बनाना स्टार्ट करते हैं हम। तो यहाँ से देखें इस तरह हम शर्ट को पहले इसकी लंबाई चौड़ाई निकाल के सेपरेट कर लेते हैं इसको। हाँ, सबसे पहले हमें इसकी लंबाई नापनी है, तो लंबाई रखूँगी मैं यहाँ पे 38, तो यहाँ पे मुझे तैयार रखनी है 36, तो उसके लिए हमें यहाँ पे दो एक्स्ट्रा, दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन दे के 38 निकालनी है। यहाँ से मैं इसको इस तरह से मार्क करूँगी। यहाँ पे हम सीधी लाइन डाल लेंगे इसमें। यहाँ आपकी जो भी लंबाई चौड़ाई हो उस हिसाब से आप इसको निकालें। यहाँ पे इस तरह से मोंडे की कटिंग करेंगे हम। तो ये मैंने मोंडे की लंबाई और चौड़ाई दोनों सात सात इंच रखी है। अब यहाँ से हम इसका चेस्ट नापेंगे और यहाँ पे इसको भी इस तरह से मार्क कर लेंगे। यहाँ पे मोंडे का जो है राउंड दे देंगे, आधे इंच का यहाँ से ड्रॉप देंगे हम। कमर की लंबाई लूँगी मैं। कमर की जो लंबाई है वो 7 इंच है। इसी तरह से लूज़ फिटिंग है ये शर्ट, तो यहाँ पे इसकी हम कमर की चौड़ाई रखेंगे। हमने चेस्ट की चौड़ाई रखी है उससे 1 इंच हम इसको कम कर देंगे। इस लाइन को यहाँ से मिला देंगे और नीचे से दामन हमें इसमें ए लाइन रखना है, तो उसके लिए हमने दामन रखा है 13 इंच। अब इस लाइन को कमर की लाइन से हम इस तरह मिला देंगे तो ये हमारा ए लाइन शेप आ जाएगा। अब यहाँ पे इसको इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ पे नेक का निशान भी हम साथ ही लगा लेंगे। तो अब इसमें से एक पीस को मैं हटा दूँगी और कोई भी एक को हम फ्रंट बना देंगे और एक को बैक कर लेंगे। तो यहाँ बैक साइड के जो नेक है उसकी कटिंग कर लेते हैं हम। तो इसको यहाँ पे पहले एक बॉक्स बना लेंगे और यहाँ पे इसमें अच्छा सा राउंड दे लेंगे हम। अब यहाँ से इसकी कटिंग कर लेते हैं। अब इसको यहाँ से हम साइड में करेंगे और फ्रंट साइड का जो है मुंडा 1 इंच गहरा करना होता है, पहले हम उसको कर लेंगे गहरा। तो यहाँ से इसको भी कटिंग कर लेते हैं हम। तो यहाँ हमें फ्यूजिंग पेपर की ज़रूरत होगी, तो इस तरह से फ्यूजिंग पेपर हम लेंगे और यहाँ डबल करके रखेंगे उसमें, और यहाँ से इसकी चौड़ाई रखेंगे हम 3 इंच। तो यहाँ पे लंबाई भी मैं इसकी 3 इंच ही रखूँगी। तो यहाँ पे इस तरह से इसमें अच्छा सा राउंड दे देंगे। अब यहाँ पे जो वी लेनी है हमें, ये इसका रखेंगे हम गैप 1 इंच का, और यहाँ पे जो हमें वी कटिंग करनी है तो ये रखेंगे हम 4 इंच। तो 4 इंच पे हमें यहाँ पे इस तरह से वी कटिंग करनी है। अब 1 इंच का मार्जिन देंगे यहाँ पे और इसको भी यहाँ से मार्किंग करके फिर निशान लगा के हम कटिंग कर लेंगे। तो ये देखें इस तरह का बुकरम का पीस लेंगे हम, सीधी पट्टियाँ कटिंग करनी है हमें। तो 1 इंच की हमें सीधी पट्टी कटिंग करनी है। तो 2 पट्टियाँ इस तरह की कटिंग करूँगी मैं यहाँ पे इस तरह मार्क करके। तो जितना लंबा हमें प्लेकेट बनाना है उस हिसाब से हम यहाँ पे इतनी लंबी पट्टी लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से हम इसमें मार्क करेंगे पहले। अब यहाँ पे मैं इसके गले को कटिंग कर लूँगी शर्ट के, और इसी तरह यहाँ पे इसकी भी कटिंग कर लूँगी जो हमने वी कटिंग किया है।
यहाँ पे इस तरह से हमें कटिंग कर लेने के बाद नीचे से हमें एक इंच का रखना है और इसको यहाँ पे इस तरह कटिंग कर लेना है। तो जितना हमने यहाँ पे वी कटिंग नीचे से जो कटिंग किया है एक इंच का, तो इतनी ही हमें यहाँ पे बुकरम की पट्टी चौड़ी चाहिए होगी। तो ये जो बुकरम की हमने सीधी पट्टी कटिंग करी है इसको हम पहले कपड़े पे पेस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह थोड़ा सा आधे इंच जितना मार्जिन देंगे एक्स्ट्रा और इसको यहाँ पे इस तरह से प्रेस करके पूरा चिपका लेंगे। अब इसको डबल करके यहाँ पे मैं इसकी कटिंग कर लूँगी इसके बराबर की। अब यहाँ पे पहले हमें ये प्लेकेट वाला एरिया तैयार करना है, तो इसके लिए हमें यहाँ पे इस तरह से सिलाई लगा के इसको पहले अटैच कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ये लगा लिया है यहाँ पे। अब जो इसके कॉर्नर आ रहे हैं यहाँ पे, तो कॉर्नर पे हम हल्के हल्के कट लगाएंगे। अब इस तरह से फोल्ड करके इसको यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये सीधे साइड पे हमें टर्न करना है इसको इस तरह से। अब ये देखें बैक साइड से हम यहाँ पे इसको इस तरह से पकड़ के इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखें मैंने सिलाई भी लगा ली है। अब इसको हम सीधा करेंगे तो यहाँ देखें सीधा करने के बाद हमारा कुछ ये इस तरह आ जाएगा। पे अब हम इसके जो साइड हैं साइडों में इस तरह से बिल्कुल बारीक सिलाई लगाएंगे। ये जो एक्स्ट्रा पट्टियाँ हैं इनको यहाँ से कटिंग करके निकाल देंगे। अब यहाँ पे गोल गले के अंदर हमें पट्टी लगानी है। पे मैं और ये पट्टी लगाऊंगी इस तरह से डबल करके। ये जो राउंड है इसके अंदर यहाँ पे इस तरह की पट्टियाँ लगा लेंगे हम। और ये पट्टियाँ जब हम लगाते हैं तो ज़्यादा अच्छे तरीके से लग जाती हैं। यहाँ पे इसको यहाँ पे इस तरह से फोल्ड करेंगे लगाने के बाद और यहाँ पे खड़ी सिलाई लगा लेंगे इसमें। देखिए खड़ी सिलाई लगने के बाद हमारा इस तरह से गला तैयार हुआ है। ये ये जो पट्टी है इसको बैक साइड पे हम टर्न करेंगे। साइडों से इसके जो कॉर्नर हैं उनको उनको अंदर अंदर की तरफ दबाएंगे और यहाँ पे हम इसमें तुरपाई कर लेंगे। तो ये बिल्कुल आराम से यहाँ पे इसमें तुरपाई हो जाएगी। तो ये देखिए तैयार होने के बाद हमारा ये गला इस तरह से आया है।